बिना घंटों भूने और इस तरीके से बनाएं मिंटों में सूजी का बड़ा ही टेस्टी दानेदार रसीला सूजी का हलुआ जो मिलता है ना भंडारे में एकदम परशाद की रूप में जो हम खाते हैं कितना टेस्टी लगता है बहुत ही टेस्टी बनता है लेकिन आज घर बनाएंगे वह भंडारें यह सूजी का हलुआ बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए बना लेते हैं तो मैं वू रशमी श्वागति आपका अधिका मेरी फैंदमोत में हैं तो आज लिएक में हों भांडारे वाला बड़ा ही टेस्टी दानेदार रशीला यह शूजी का हलु तो मैंने याँ मीडियम साइज के लिए है आपके पास अगर बिल्कुल छोटी छोटी दाने वाली हो भी ले सकते नहीं तो आप मिक्सी में भी चला सकते तो मैं ज्यादा दानेदार बनाऊंगी पस यह थोड़ा फूलता मतलब है ना इसमें थोड़ा सा पानी ज्यादा लगत है तो और इसी के बराबर मैंने लिया है घी और इसी के बराबर ले ली है मैंने चीनी परफेक्ट मेजरमेंट मैं बता रही हूं यह हलुआ बनाने का तो आप इसी मेजरमेंट से बना सकते हैं तो मैंने याँ ड्राइफ फूर्स ले लिए है छोटे देखिए बादाम को थो तरह मैंने रखी है कड़ाई और जो घी ले लिया है उसको डालेंगे तो आदा घी डाल दिया है और जो बचा हुआ घी बाद में यूज करेंगे वह बाद में बताएंगे कैसे करना है जो ड्राइफ रूट्स है ना तो उनको पहले रोष्ट कर लेना है तो देखिए जैसे ही इसमें डालते है ना घी में ये देखिए ड्राइफ फूर्ट्स तो जो किश्मिश होती है ना एकदम से गोलू मोली सी हो जाती है देखिए कितने बढ़िया से फूल जाती है बस आदा मिनट लगता है ये जो आपके मेबे हैं रोष्ट हो जाते हैं बस इनको निकाल लेना ह जो गी बच गया है ना उसी में आपको अब भूननी है ये सूजी तो अच्छे से गी गरम हो तभी आपको सूजी डालनी है जैसे ही जैसे गी में ये सूजी डालते है ना तो एकदम से फूल कर आती है तो बस छोटी छोटी ट्रिक आपको याद रखनी है तो आपका हलुआ है ना एकदम ते रसीला दानेदार वही जो भंडारे में खाते हैं ना हम परसाद की रूप में वही वैसा ही बनता है तो आप जरूर बनाए बस इसको भून लेना है वो लोग बेशन जरूर यूच करते हैं इससे हलुआ है बड़ा ही टेस्टी बनता है कलर भी अच्छा आता है और दानेदार हलुआ बनता है अब देखिए जो घी बचा कर रखा है थोड़ा सा एक से दो चम्मच और मैंने इसमें डाल दिया है और इसको फिर से भूनना है करना है पानी को आपको गरम करना है कोई साधा पानी नहीं डालना है जब हलुआ बनाएंगे और इसी में मैं डाल दूँगी इलाइची को मैंने कूट लिया है तो डाल दिया है जब तक गरम हो रहा है तो सूजी भी देखिए इधर भून कर रेडी है कितना अच्छा कलर आ नहीं है जब आपको ये गरम पानी डालना है बस आपको मिक्स करते जाना है और ये काम करते टाइम आपको जो देखिए बिलकुल भी टाइम लगता है जो आपकी सूजी है ना एकदम से फूल कराती है और बस देखिए जैसा ही पानी डालते जाते हैं और आपको चमचा से भी हुआ है और देखिए बढ़िया से मिक्स करेंगे और देखिए इसको पका लेंगे एक से डेड़ मिट पकाया है उसके बाद ही आपको डालिंग है चीनी तो आप क्या करते हैं पहले चीनी डाल देते हैं उसके बाद पानी डालते हैं नहीं पहले आप पानी डालिए फिर सब पका लीजी फिर उसके बाद डालिए आप चीनी इस तरीके से बनाएंगे और जैसे चीनी डालते हैं ये देखिए और थोड़ा थिन होता है पतला होता है हलुआ देखिए कितना बढ़िया से पकरा है फिर से डालेंगे इसमें घी तो इसी प्रोसेस से घी डालेंगे तो उपर से दिखता भी है और बढ़िया से हलुआ आपका बनता है एकदम दानेदार रसीला देखी सकते हैं अभी वी चिम्चा में विल्कुल से नहीं चिपग रहा है ये हलुआ फिर से डाल दिया है तो इसी प्रोसेस से आपको बनाना है ये हलुआ तो एकदम आपका जो परशाद में मिलता है तो यहां बन चुका है तो मैंने थोड़े से ड्राइफ फूर्ट अभी डाल दिये हैं थोड़े से मैं बाद में डालूंगी जब मैं सर्व करूंगी तो देखिए कितना बढ़िया बना है एकदम से चमचा में नहीं लग रहा है तो इसी प्रोसेस से म बहुत ही टेस्टी हलुआ बनता है जरूर बनाईएगा इस ट्रिक से तो चलिए इसको शर्प कर लेते हैं तो मैंने यहां पर देखिए निकाल लिया है थाली में बड़ा ही टेस्टी बना है उपर से मैंने सारे ड्राइफ फूर्ट देखिए डेकूरेट कर दिये हैं आप जो भी ड्राइफ फूर्ट खाते हैं वो डाल सकते हैं देख सकते हैं मैं दिखा रही हूं आपको एकदम से बड़िया पर्फेक्ट यह देखिए हलुआ बनकर तयार है तो आप भी जरूर बनाए इस मेजर्मेंट के साथ और इस ट्रिक से बनाएंगे हलुआ ना आपका जो बनाया था सूजी का हलुआ काले चैने और साथ में पूडिया तो यह पूरी फूल परशाद की थाली की रेस्पी आ चुकी है आप चैनल पर जरूर देखें अभी तक देखी नहीं है तो मैंने अलग से भी हलुआ की जो रेस्पी है यह देखिए सेयर कर दी है तो आप किया तो जरूर कर लीजिएगा फिर मिलते हैं नहीं रेस्पी के साथ बाबाई टेक क्यार